दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अभी कुछ दिन पहले की एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि हमारे एक अभिनेता हैं बॉलीवुड के shreyas talpade जी, उनको heart attack की शिकायत आई है। एक ऐसा अभिनेता जो दिखने में बहुत स्वस्थ हो, जिनकी डाइट भी डॉक्टरों के अनुसार चलती हो, जिन्होंने अपना डाइटिशियन रखा हो और सेहत का ख्याल रखने के लिए जिम इत्यादि का योगासन करने का बहुत बड़ा फिजिकल ताना बाना बना रखा हो, अगर ऐसे व्यक्तियों को heart attack आने लगा है तो यानी चिंता का विषय है। दोस्तों आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि heart attack क्या होता है और कैसे आता है और बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, कैसे बच सकते हैं। उसी कड़ी में मैं आपको एक ऐसा homeopathic कॉम्बिनेशन भी बताऊंगा जिसको आप प्रयोग करके बहुत ही सेफली तरीके से अपने आप को बचा सकते हैं दोस्तों। तो देरी न करते हुए चलिए veediyo में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों बहुत शॉर्ट में जानने की कोशिश करते हैं कि heart attack क्या है। दोस्तों हार्ट की जो कोरोनरी आर्टरीज होती हैं उनके अंदर अगर ब्लॉकेज बन रहा है और ब्लॉकेज बढ़ते बढ़ते जब ब्लॉकेज बढ़ रहा होगा तो उसके ऊपर एक मेम्ब्रेन की परत हो जाती है, वो मेम्ब्रेन की परत एक दिन फट जाती है, चाहे ब्लॉकेज आपका 40% हो या 60% हो, तब वहाँ पर एक बहुत बड़ी क्लॉटिंग हो जाती है जब मेम्ब्रेन ब्लॉकेज की मेम्ब्रेन फट जाती है, जिससे कि ब्लड सप्लाई बाधित हो जाती है और heart attack की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। वैसे heart attack के ऊपर हमारा एक और veediyo है, आप उसको भी देख सकते हैं, उसमें मेडिसिन भी हमने आपको बताई है, वहाँ पे आप विजिट कर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट में समझने के लिए heart attack की स्थिति ये होती है दोस्तों। आइए जानते हैं ऐसा होता क्यों है, खासकर ठंडियों में ही ऐसा क्यों होता है, थोड़ा सा ये भी जान लेते हैं दोस्तों। दोस्तों आमतौर पे सर्दियों में हमारी जो कोरोनरी आर्टरीज होती हैं वो सिकुड़ जाती हैं। थोड़ा सा हम आपको एग्जांपल देके समझाने की कोशिश करें दोस्तों। आपने देखा होगा कि वाटर सप्लाई की पाइप्स होती हैं वो गर्मियों में तो ढीली ढाली होती हैं, लेकिन ठंडियों में कड़क हो जाती हैं, टाइट हो जाती हैं। उसी तरीके से जो हमारी कोरोनरी आर्टरीज होती हैं दोस्तों वो भी सिकुड़ जाती हैं और सिकुड़ जाने की वजह से वहाँ पर ब्लड प्रेशर की स्थिति बढ़ जाती है। जो ब्लड का फ्लो होता है वो अगर एक बहुत ही प्रॉपर वे में हो रहा हो तो थोड़ा सा प्रेशर के साथ होने लगता है, दबाव के साथ होने लग जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल जो होता है, कोलेस्ट्रॉल जब प्रेशर जब पड़ेगा ब्लड का दोस्तों, कोलेस्ट्रॉल के ऊपर जमा हुई मेम्ब्रेन की परत फट जाएगी और फटने के चांसेस भी बढ़ ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये एक स्थिति ये होती है कि heart attack की कारण हो जाता है दोस्तों, heart attack का कारण बन जाता है दोस्तों। दोस्तों दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है वो ये होता है कि ठंडियों में लोग चलना फिरना कम कर देते हैं, उनकी एक्टिविटी कम हो जाती है, जिससे कि शारीरिक एक्टिविटी कम होने की वजह से ब्लड का फ्लो धीमा हो जाता है और पानी भी बहुत कम पीते हैं लोग, जिससे ब्लड का गाढ़ापन भी बढ़ जाता है। इसकी वजह से अगर जिनके अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ होता है तो वो और ज़्यादा बढ़ने लगता है या खून की सप्लाई धीमे होने लगती है, बॉडी के अंदर एनर्जी की कमी होने लगती है दोस्तों।
एक ये भी कारण होता है जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल लेवल जब बढ़ जाता है तो कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ने की वजह से ब्लड सप्लाई बढ़ेगी तो heart attack की स्थिति उत्पन्न होगी दोस्तों। तीसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है दोस्तों वो ये होता है कि आप देखते होंगे ठंडियों में प्रदूषण का लेवल बहुत नीचे होता है। जो धुआं, जो प्रदूषण ऊपर होना चाहिए वो बहुत नीचे होता है, जिसकी वजह से बॉडी को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है। ऑक्सीजन पर्याप्त न जाने की वजह से खून में भी ऑक्सीजन का लेवल कम होने की वजह से कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ने लगता है और हार्ट पर दोस्तों एक प्रकार से स्ट्रेस उत्पन्न होने लगता है। उस स्ट्रेस के उत्पन्न होने की वजह से हमारी कोरोनरी आर्टरीज पे दबाव बढ़ने लगता है, जिससे ब्लड प्रेशर जब बढ़ेगा तो heart attack की स्थिति उत्पन्न होगी दोस्तों। ये कुछ कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से ठंडियों में ही ऐसे केसेज उत्पन्न होते हैं दोस्तों। तो ये स्थितियों से थोड़ा सा बचने की कोशिश करना है और बचा कैसे जा सकता है उसके लिए मैं आपको एक homeopathic medicine का कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ, जिनके प्रयोग से आपको बहुत ही राहत मिलने वाली दोस्तों। तो दोस्तों होम्योपैथिक जो मेडिसिन हैं उसमें सबसे पहली मेडिसिन है arnica मोंटाना मदर टिंचर, दूसरा है अर्जुना मदर टिंचर, तीसरा है क्रेटेगस मदर टिंचर। दोस्तों ये तीनों मेडिसिन आपको एक होम्योपैथिक शॉप से लानी है। लाने के बाद एक खाली बोतल लाना है जिसके अंदर ड्रॉपर लगा हो और तीनों को मिला लेना है बराबर क्वांटिटी में। मिलाने के बाद 20-20 बूंद ठंडियों में दिन में तीन टाइम आपको प्रयोग करना है। उसके बाद जब लगे कि हाँ आपको थोड़ा सा एनर्जी लेवल बेहतर हो रहा है, आपको अच्छा महसूस हो रहा है, तो आप दो टाइम सिर्फ अगर ठंडियों ठंडियों में आप दोस्तों प्रयोग करेंगे तो आपको बहुत यूनिक रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। आप थोड़ा सा शॉर्ट में ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि ये मेडिसिन हमारे शरीर में काम कैसे करती हैं। पहला है arnica मोंटाना। arnica मोंटाना दोस्तों ये एक ब्लड थिनर का काम करती है और एंटी पेन, पेन अगर हो रहा होगा सीने के अंदर तो बहुत रामबाण काम करेगी दोस्तों। दूसरा है अर्जुना। अर्जुना आमतौर पे गुड कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ा देती है और बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को घटा देती है, जिससे एक्स्ट्रा फैट हमारा बर्न होने लगता है और हाइपरटेंशन की स्थिति को भी कम कर देती है दोस्तों। अगली है क्रेटेगस मदर टिंचर। क्रेटेगस दोस्तों हृदयघात के लिए, heart attack के लिए एक ही रामबाण औषधि है। ये एंजाइटी को कम करती है, माइग्रेन को कम करती है और इंटरनल ब्लीडिंग, जैसे हमने बताया कि जो कोलेस्ट्रॉल की मेम्ब्रेन होती है वो फटती है, उस स्थिति के लिए क्रेटेगस रामबाण मेडिसिन है दोस्तों। अब ये मेडिसिन किन लोगों को प्रयोग करनी है दोस्तों, जिनके अंदर प्रिकॉशन की स्थिति है उनको तो प्रयोग करनी है, लेकिन अगर किन कुछ लोगों को ऐसे लक्षण जैसे मैं बताने वाला हूं, अगर ये लक्षण उत्पन्न हो रहे हैं उनको भी प्रयोग करनी है दोस्तों। ऐसे लोग जिनके अंदर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत ज़्यादा हो, फ्यूचर में उन्हें कुछ चेकअप से करवाए हैं जहां कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, उन लोगों को जरूर प्रयोग करनी है दोस्तों। ऐसे लोग जिनको सीने में दर्द रहता है, वो चाहे बाईं तरफ हो या दाईं तरफ हो, किसी भी एरिया में अगर सीने में दर्द रहता है उन लोगों को ये कम्बिनेशन ज़रूर प्रयोग करना चाहिए। ऐसे लोग जिनके अंदर बीपी या ब्लड प्रेशर हाई रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है, ऐसे लोगों को ये कम्बिनेशन प्रयोग करना है। और ऐसे लोग जिनकी सांस फूलती हो, क्योंकि जो क्रेटेगस होती है दोस्तों वो एंटी इन्फ्लामेटरी बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों, एंटी ब्लॉकेज और एंटी इन्फ्लामेटरी बहुत अच्छा काम करती है। ऐसे लोग जिनको सांस संबंधी समस्या हो, सांस लेने में कठिनाई हो रही हो, उनके लिए भी क्रेटेगस रामबाण हो, उनको भी ये कम्बिनेशन प्रयोग करना है दोस्तों। या ऐसे लोग जिनको कभी भी फ्यूचर में हार्ट सर्जरी हुई है, छल्ला पड़ा है या एंजियोप्लास्टी हुई है, उन लोगों के लिए ये कम्बिनेशन बहुत अच्छा है। दोस्तों आप इस कम्बिनेशन को प्रयोग कीजिए और लाभ लीजिए। दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी हमें comment section में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। दोस्तों आपकी कोई क्वेरी हो, कोई जानकारी जो आप veediyo के माध्यम से जानना चाहते हैं, हमें comment section में लिख भेजिएगा। और हमारे डिस्क्रिप्शन में मेरी email आईडी है, वहाँ पर भी आप अपने सवाल हमसे पूछ सकते हैं। बस आपको करना क्या है कि आपको सब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, उस सब्सक्राइब बटन का एक स्क्रीनशॉट और अपनी समस्या लिख के हमें मेल पे भेजिए। मैं आपको पर्सनली दोस्तों आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगा, आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा और उस इन्फॉर्मेशन को veediyo के माध्यम से मैं भी आपके साथ साझा करूंगा। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। दोस्तों इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस veediyo को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। veediyo देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.